यहाँ पे मैं अपने किचन की क्लीनिंग करने जा रही हूँ। पूरे किचन को आज साफ़ करूँगी और दिवाली की तैयारियाँ शुरू हो गई हैं, तो करवाचौथ के दूसरे दिन से ही हम लोग लग गए हैं सफाई में। सबसे पहले मैंने किचन से स्टार्ट किया और इसलिए क्योंकि किचन को थोड़ा-सा मुझे ऑर्गेनाइज़ भी करना था, तो पूरा किचन साफ़ करूँगी और उसके बाद एकदम नए तरीके से सोच रही हूँ इस बार किचन को ऑर्गेनाइज़ करूँ। काफ़ी एक साल में ना बहुत सारा हौच-पौच हो जाता है किचन का एरिया, क्योंकि वहीं पे ज़्यादा काम होता है। So hello, welcome to another vlog. कैसे हैं आप सभी? होप आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। हम सभी लोग भी अच्छे ही हैं। थोड़ा-सा हस्बैंड के पैर में मोच आ गया है तो प्लास्टर लगा हुआ है, जिसकी वजह से सारा काम अकेले करना पड़ रहा है। अफ़सोस भी हो रहा है कि त्योहारों में इस तरह से हो गया। छोटी-सी भूल की वजह से इतनी प्रॉब्लम हो रही है, क्या ही कहा जाए। तो चलिए फ़िलहाल ये सब चीज़ें तो जीवन है, उतार-चढ़ाव लगा रहता है, तो जैसे-तैसे करके हम लोग मैनेज कर ही रहे हैं। यहाँ पे मैंने सारे कैबिनेट को बाहर निकाल दिया है और गंदगी आप देखिए, जबकि बीच-बीच में मैं सफाई करती रहती हूँ, फिर भी जब ये दिमाग में आता है ना कि चलो दिवाली आ रही है या होली आ रही है, क्लीनिंग अच्छे से करनी है, तो बहुत टाइम से ये सब चीज़ें छूटी रहती हैं कि उसी टाइम अच्छे से करेंगे। उसी का नतीजा है कि ये सारी गंदगी हो गई है और बहुत सारा कॉकरोच भी हो गया है। आप विश्वास नहीं करेंगे, जब किचन की धुलाई मैंने शुरू की, सफाई वगैरह, तो इतना ज़्यादा कॉकरोच थे कि पहले मुझे हिट मारना पड़ा, उसके बाद जो है मैंने क्लीनिंग शुरू की ताकि ये सारे कॉकरोच ख़त्म हो जाएँ। तो इस तरह से एक बार डीप क्लीनिंग साल में अच्छे से होती है, उसके बाद होली में भी अच्छे से ही होती है, लेकिन इतनी नहीं होती है जितनी कि हम दिवाली में करते हैं। देखिए कुछ चीज़ें तो हमने नवरात्रि में साफ़ कर लिए थे, लेकिन किचन वगैरह अच्छे से करना था मुझे और ऑर्गेनाइज भी करना था, तो इसलिए मैं जो है सबसे पहले करवाचौथ के बाद मैंने तुरंत ही किचन का सारा सामान बाहर कर दिया। और ये दिमाग में सेट था कि एक दिन में तो किचन नहीं होने वाला है, 2 से 3 दिन तो कम से कम लगेगा ही। लेकिन आप विश्वास नहीं करेंगे, पिछले 4-5 दिनों से मैं किचन की ही क्लीनिंग कर रही हूँ। बीच-बीच में बाकी रूम्स वगैरह भी साफ़ हो रहे हैं, लेकिन किचन को मैं बहुत आराम से, इत्मीनान से कर रही हूँ, क्योंकि इस बार मैं बहुत सारी चीज़ों को चेंज भी करना चाहती हूँ और बहुत सारी चीज़ें थोड़ा-सा हटा करके भी रखना चाहती हूँ, क्योंकि एक ही तरह का सामान हमेशा एक जगह रखने से ना पूरा बोरिंग सा हो जाता है लगातार एक साल से। तो अब मुझे जो है इसको कुछ अलग तरह से अरेंज करने का मन हो रहा है, तो जिसकी शुरुआत मैंने यहाँ पड़े हुए सारे सामान को हटाने से किया। और देखिए ये ओवन के ऊपर पड़ा हुआ जो कवर है ना, इसको मैं महीने में एक बार धो देती हूँ, फिर भी ये इतना गंदा हो जाता है क्योंकि ये बाहर है और चिमनी इस टाइम में मेरी ख़राब हो रखी है, जिसकी वजह से जो बाहर सामान है ना उस पर पूरा ऑयल ऑयल हो जाता है। ये वाला जो मेरा हैंगर लगा हुआ है, ये मैंने सुविधा के लिए लगाया था और कंडीशन ये हो गई कि इस पे इतना सामान हम लोग डालते हैं, इतना सामान डाल देते हैं कि मतलब ये बहुत ही ख़राब लग रहा था। तो इस बार मैंने इसको खाली कर दिया है और मैं सोच रही हूँ कि अब यहाँ पे मैं कुछ भी हैंग नहीं करूँगी, 1-2 सामान शायद ज़रूरी हो जो वो हैंग कर दूँगी, बाकी सारे सामान को मैं इस बार कैबिनेट में ही अरेंज करने की कोशिश कर रही हूँ।
और इतना सामान हम लोग रख लेते हैं पूरे साल में ना, declutter मैं करती हूँ होली में इसके बाद, तो 2 बार तो declutter होता है, सारे सामान को जो भी फालतू होता है उनको निकालना होता है। लेकिन फिर भी इतना सामान हम लोग कर लेते हैं अ, कभी अचार का, कभी मुरब्बे का, कभी मतलब इतना सामान कि मैं क्या ही आपसे बताऊँ, इतने डिब्बे हो जाते हैं फालतू के। तो इस बार मैंने पूरा मूड बनाया कि जितने भी फालतू डिब्बे वगैरह हैं ना, सब कुछ मैं कबाड़ी वाले को दे दूँगी। कुछ नई चीज़ें ऐड करूँगी थोड़ा-सा और जितना भी फालतू चीज़ें हैं ना, सबको हटा दूँगी और सभी चीज़ों को खूब अच्छे से मैनेज कर पाऊँ। इसके लिए मैंने बहुत जल्द ही काम शुरू कर दिया था ताकि किचन मेरा अच्छे से अरेंज हो जाए। सारे सामान को निकालने के बाद मैंने पूरी क्लीनिंग शुरू की। सबसे पहले मैंने पूरे किचन में हीट मारा, उसके बाद झाड़ू किया, उसके बाद पूरे किचन की क्लीनिंग की, सारे कैबिनेट की सफाई की अच्छे से। पिछली बार मुझे एक हेल्पिंग हैंड मिल गया था, जिससे मैंने क्लीनिंग वगैरह करवा ली थी, लेकिन इस बार मुझे अकेले ही करना पड़ रहा है, कोई किचन की क्लीनिंग के लिए नहीं मिल रहा था। तो मैंने भी सोचा कि इस बार मैं अपने हिसाब से पूरी क्लीनिंग करूँगी। यहाँ पे जो चैनल लगे हुए हैं कैबिनेट के ना, तो ये जंग पकड़ रहे थे, तो इसके लिए मैंने यहाँ पे नारियल का तेल यूज़ किया है, जिससे कि ये अच्छे से सरकने लगे। बहुत सारे कैबिनेट के जो ये चैनल हैं, ये खराब हो गए थे, तो इनको बदलवाया भी गया। इस वजह से भी थोड़ा-सा टाइम लगा। एक दिन पूरा मुझे 2-3 चैनल चेंज करवाने में लगा। कुछ जो सेल्फ के डोर्स हैं, वो भी खराब हो रहे थे, तो उनको भी चेंज करवाया, तो एक दिन तो ऐसे ही चला गया। पूरा सामान निकालने के बाद ये सारे काम हुए, कुछ चैनल चेंज करवाए और कुछ पल्लों के जो हुक हैं, वो चेंज करवाए। तो इस तरह से सब कुछ सेट हो गया, फिर पूरी क्लीनिंग किया मैंने और इसके बाद धीरे-धीरे करके मैं ये सारा कुछ अरेंज कर रही हूँ। इस बार मैं बहुत कम चीज़ों को रखूँगी किचन में, कोशिश कर रही हूँ कि जितना कम से कम हो जाए। जितनी भी फालतू चीज़ें हैं, बहुत सारे प्लेट्स, बाउल्स इस तरह बहुत ज़्यादा इकट्ठा कर लेते हैं हम लोग, जिसका यूज़ पूरे साल नहीं होता है। कुछ डिब्बे ऐसे हैं जो पूरे साल कैबिनेट में पड़े रहते हैं और यूज़ एक बार भी नहीं होते हैं। इसी तरह बहुत सारे फालतू सामान थे, जिनको मैंने 1 साल तक रख करके वेट किया है कि शायद इनका कुछ यूज़ हो जाए। इस बार उन सारी चीज़ों को मैंने बाहर कर दिया है, सब कबाड़ी में दे दूँगी। कुछ बर्तन भी ऐसे हैं जो एक्स्ट्रा हैं, रहते हैं किचन में तो यूज़ हो जाते हैं। कुछ टूटे-फूटे बर्तन हैं जिनको निकाल करके चेंज कर दूँगी। तो इस तरह से देखिए काफ़ी मैं कोशिश कर रही हूँ ना कि हल्का कर दूँ किचन को, जिससे कि पूरे साल जो है मैं थोड़ी-थोड़ी क्लीनिंग करूँ तो मुझे आसानी हो। सोचते तो हम लोग हमेशा ही ऐसा है, लेकिन हो नहीं पाता है। फिर साल में जब फेस्टिवल आते हैं तो सामान आ जाते हैं और फिर से वो भर जाता है। तो देखिए इस बार तो सोचा है कि कम ही कम करते जाऊँगी। बहुत ज़्यादा चीज़ें रखने से ना बहुत मेसी हो जाता है किचन और जिसके वजह से बहुत कीड़े-मकोड़े आ जाते हैं, ख़ास करके कॉकरोच। जबकि बारिशों में मैं हमेशा ही कॉकरोच के लिए स्प्रे यूज़ करती रहती हूँ। रात को मैं स्प्रे कर देती हूँ और सुबह मैं किचन को क्लीन करती हूँ। उसके बावजूद इधर 1 डेढ़ महीने से सब कुछ छूटा हुआ था।
तो इस तरह से बहुत क्लीनिंग की, एकदम समझिए कि थक जाती थी मैं, लेकिन 2-3 दिन में मैंने ये सारा काम कंप्लीट कर लिया। इसके बाद देखिए कुछ कंटेनर्स ले आई हूँ, कुछ ऑनलाइन सामान भी मंगा रही हूँ। हालाँकि उन चीज़ों को मैंने सोचा था कि मंगा करके आपको किचन का पूरा एक रिव्यू दूँगी, लेकिन कुछ चीज़ें जो है गड़बड़ आ गई जिनको एक्सचेंज करने में टाइम लगेगा, तो दिवाली के बाद हो सकता है मैं इसका पार्ट 2 आपको दिखाऊँ, मैं अपना किचन पूरा दिखाऊँगी आपको मेकओवर करने के बाद। अपने यहाँ के लोकल शॉप से मैंने ये कुछ कंटेनर लिए हैं नए, जो मुझे बहुत ही अच्छे लगे थे। तो कुछ छोटे साइज़ के हैं और कुछ बड़े हैं, तो इनमें सारी चीज़ों को अब अरेंज करने वाली हूँ। ये काँच वाले हैं कुछ तो कुछ फाइबर के हैं। सफाई के साथ-साथ जो-जो दिमाग में मेरे आ रहा था कि इन-इन चीज़ों को ऐड करना है, तो उनको ऑनलाइन शॉपिंग में भी और अ, अपने लोकल मार्केट से भी जा कर के मैं ले आ रही थी। तो कुछ सामान तो आ गए हैं जिनको मैं आपको दिखाऊँगी, कुछ सामान अभी आने बाकी हैं, लग रहा है 1-2 सामान तो मेरा दिवाली के बाद भी आएगा। चलिए कोई नहीं, उसके बिना भी मैं आपको एक बार किचन का ओवरव्यू दे दूँगी। और देखिए इस तरह से ये पिंक वाले डिब्बों में से मैंने ये सारे चीज़ें जैसे चीनी हुआ, नमक हुआ, चाय पत्ती, हल्दी, मसाला, इन सब के लिए ये कंटेनर लिया है कांच वाले, तो इनमें सबको रख दिया है। और ये सारा स्पून भी मैं यूज करने वाली हूँ, सबको धुलूंगी। पिंक वाले डिब्बों को भी मैं अभी हटाऊंगी नहीं किचन से, इनको मैं धुल के अच्छे से और इनका भी इस्तेमाल करने वाली हूँ, क्योंकि इन कंटेनर्स की मुझे ज़रूरत पड़ेगी। तो बहुत सारी चीज़ों को हम लोग ऐसे ही पैकेट के अंदर ही रहने देते हैं और जैसे-जैसे यूज़ होता है खोल करके उसको हम लोग यूज़ करते हैं। तो इस बार मैंने सोचा है कि मैं इस पिंक वाले सारे डिब्बों को खाली करके धुल के और बाकी जो एक्स्ट्रा सामान होती है सबको फिल करके इसमें रख दूंगी। तो इस तरह से ढेर सारे कंटेनर इकट्ठे हो गए हैं जो कि एक जैसे हैं, सेट वाले हैं। बाकी जो सेट वाले नहीं हैं, इधर-उधर से हम लोग ला करके रख देते हैं किचन में, तो उन सबको मैं कुछ रखूंगी, सारा नहीं हटाऊंगी लेकिन ज़्यादातर हटा दूंगी। तो इस तरह से देखिए इनको मैंने लगा दिया है और सारा कुछ चेंज करने के बाद ना एक पूरा जो किचन का ओवरव्यू है वो आपको दूंगी, कहाँ मैंने किस चीज़ को अरेंज किया है वो सारी चीज़ें मैं एक बार दिवाली से पहले ज़रूर दिखाने की कोशिश करूंगी, अगर एडिटिंग का टाइम मिल गया तो। ये वीडियो इसलिए भी लेट हो रहा है ना क्योंकि देखिए ये सारे काम करने में बहुत टाइम लगता है, अकेले सब कुछ करना है तो समय लग जाता है। तो इस वजह से भी एडिटिंग का समय नहीं मिल रहा था, बार-बार मार्केट जाना, शॉपिंग करना, फिर उसके बाद ये सारी क्लीनिंग करना, तो इसमें टाइम लगता है। और हस्बैंड के पैर में चोट लगने की वजह से भी मुझे ज़्यादा जो है काम आ गया है, जैसे पर्दे वगैरह उतारना हुआ, पर्दों को लगाना हुआ धुल करके, इसके अलावा शॉपिंग करना हुआ, अब सारा ही काम मेरे ऊपर आ गया है। तो कहीं-कहीं तो मैं उनको साथ में लेके जाती हूँ ताकि वो रहते हैं साथ में तो अच्छा लगता है, लेकिन पैर में सूजन हो जा रही है, इस वजह से बहुत ज़्यादा उनको तंग नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा भी ऑफिस का काम बैठ के उनको करना ही है घर पे, तो इसलिए वन बाय वन करके मैं सारी चीज़ों को अरेंज कर रही हूँ। फिलहाल बाकी चीज़ों को तो आपको नहीं शूट करके दिखा पा रही हूँ। घर की जो क्लीनिंग चल रही है, इसके अलावा भी सुबह शाम में मैं किचन देखती हूँ, इसके बाद दोपहर में जब टाइम मिलता है तो डाइनिंग एरिया की, कभी लिविंग एरिया की, कभी बेडरूम की, थोड़ी-थोड़ी, थोड़ी-थोड़ी करके मैं सफाई इस तरह से कर रही हूँ, क्योंकि सब कुछ अकेले मैनेज करना है तो थोड़ा-थोड़ा सबको समय देना ज़रूरी है।
तो एक भैया हैं, उनको बुलाया था झालर वगैरह साफ़ करने के लिए घर के, तो उन्होंने कर दिए सारे रैक वगैरह साफ़ कर दिए हैं, तो एक बड़ा काम हो गया है। अब पर्दे वगैरह धुलने का काम हुआ, बेडशीट वगैरह धुलने का काम हुआ और भी अरेंज करना हुआ, ये सारे काम मुझे ही करने हैं। बच्चों के भी स्कूल लगातार चल रहे हैं, एक भी दिन की छुट्टी नहीं है। थोड़ा-सा भांजी खाने-पीने में मेरी हेल्प करा दे रही हैं, जिसकी वजह से मैं ये सारे काम मैनेज कर पा रही हूँ। तो बाकी तो घर पे मैं रहती हूँ, तो मुझे ही सब कुछ मैनेज करना होगा, सब लोग अपने-अपने काम पे निकल जाते हैं, तो ये सारे काम तो मुझे ही देखने हैं। तो बस इस तरह से सारे काम चल रहे हैं क्लीनिंग के और व्लॉग इसलिए भी लेट आ रहे हैं, लेकिन अब जो भी शूट किया है वो सोच रही हूँ दिवाली से पहले किसी भी तरह से व्लॉग डाल दिया करूँ। तो चलिए देखती हूँ कितना सफल होती हूँ। इसके अलावा भी बहुत सारी शॉपिंग भी करनी है, फिर धनतेरस की तैयारी करनी है, तो ये सारे काम ही करने हैं। तो बस काम ही काम इस समय तो है और इतनी थकान हो रही है कि मैं आपसे क्या बताऊँ, लेकिन जो भी है करना तो है ही। तो यहाँ पे सारे डिब्बों को जो पिंक वाले थे मेरे सेट वाले, इनको मैंने धुल दिया है। ये 4-5 साल से मेरे किचन में थे, ये भी मैं एक बार किचन ले आई थी तो पूरे किचन को मैंने ऑर्गेनाइज किया था इन डिब्बों से। उस टाइम ये बहुत ही सुंदर लगते थे। पुरानी हो जाती हैं चीज़ें तो भले ही अच्छी ना लगे, लेकिन नई-नई चीज़ें तो अच्छी लगती ही हैं। तो इनको क्लीन कर दिया है। शाम को अक्सर मैं ये सारी क्लीनिंग का काम करती हूँ ताकि रात भर में ये सारे डिब्बे अच्छे से सूख जाएँगे, तो सुबह फिर इसमें सामान भर के मैं रख दूँगी। अभी मुझे किचन के लिए शॉपिंग भी करने जाना है, उसके बाद ही मैं इन डिब्बों में सारे सामान भरूँगी। फिर ये जो मेरे डेकोरेटिव आइटम्स हैं यहाँ पे किचन में, इन सबको भी मैंने गर्म पानी में थोड़ा डिटर्जेंट डाला है और इस तरह से डुबो करके और इसको साफ कर दीजिए ना, बहुत अच्छे से साफ हो जाता है। हालाँकि अब इस टिप्स का कोई मतलब नहीं है, आप तक वीडियो जाते-जाते आपके घर की भी सफाई हो चुकी होगी। मेरी सफाई तो लग रहा है दिवाली के दिन तक चलेगी, कितना भी मैं कोशिश कर लूँ ना कि मैं दिवाली से 2-4 दिन पहले सारी चीज़ों को जो है ऑर्गेनाइज कर लूँ, लेकिन हो ही नहीं पाता है। कुछ ना कुछ ऐसा होता है ना कि जिसकी वजह से लेट हो ही जाता है। तो देखिए मेरी दिवाली तक सफाई जो होगी उसका वीडियो आएगा ही। आप लोगों के यहाँ सफाई चल रही है, किसके यहाँ सफाई पूरी हो गई है, ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। तो यहाँ पे एक-एक चीज़ को मैंने धुला है, सब कुछ आप देख सकते हैं, सारी चीज़ों को मैंने धुला है, कोई भी चीज़ मैंने छोड़ा नहीं है ताकि सब कुछ क्लीन हो जाए तो एक सेटिस्फैक्शन मिल जाएगा मुझे। इसके अलावा जब सब कुछ कर रहे हैं तो इन पौधों को कैसे भूल सकते हैं, ये तो आप जानते ही हैं मेरा पैशन है। तो इन सबको भी कुछ पत्तियाँ पीली हो रही थी, हटाऊँगी। इन सारे बॉटल्स में मैंने किचन में लगा करके रखा हुआ है ये सारे पौधे। कुछ खराब भी हो गए थे तो फिर से इनमें लगाऊँगी। और ये पानी में ना बहुत अच्छे से चलते रहते हैं, ज़्यादा केयर नहीं करनी पड़ती है, तो इसलिए किचन में मैं ज़्यादातर ये पानी वाले पौधे ही लगाती हूँ। तो देखिए ये अच्छे से चलते रहते हैं, कभी-कभी ख़राब होते हैं तो मैं चेंज कर देती हूँ इनको फिर से। कटिंग से ये चलने वाले सारे पौधे हैं तो इनको भी मैं साफ-सुथरा करके और अपनी खिड़कियों पे रखती हूँ, जिससे बड़ा फ्रेशनेस सा फ़ील होता है इनको देख करके। अगर मेरे आसपास पौधे ना हो ना तो मैं बीमार फ़ील करने लगती हूँ, इस वजह से भी मैं अपने आसपास हमेशा इन पौधों को रखती हूँ सजाने के लिए भी। देखिए समय नहीं है, नहीं तो मैं इतना सब कुछ सोचती रहती हूँ करने के लिए पौधों से रिलेटेड, लेकिन हो ही नहीं पाता है, इतना काम रहता है मेरे पास।
और थोड़ा-सा थक भी जाती हूँ तो नहीं हो पाता है। लेकिन देखिए इसको मैंने साफ़ कर दिया है, सारे इतने प्यारे लग रहे थे कि अब आपसे क्या मैं बताऊँ। आपको कैसे लग रहे हैं ज़रूर बताइएगा। तो इन सबको भी मैंने ऑर्गेनाइज़ कर दिया है। इसके बाद अब धीरे-धीरे करके पूरे किचन को मुझे ऑर्गेनाइज़ करना है। उससे पहले मुझे शॉपिंग पे जाना है। अ, किचन का जितना भी सामान है वो सब लेने के लिए फेस्टिवल से रिलेटेड भी और इसके अलावा मंथली जो भी हमारा राशन आता है उसका भी, तो वो सारी चीज़ें करेंगे। तो सफाई लगभग कंप्लीट हो गई है, अब जाएँगे शॉपिंग पे जिसका व्लॉग नेक्स्ट होगा। तो फिर मिलेंगे आपके साथ नेक्स्ट व्लॉग में। इस व्लॉग को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और आपकी क्लीनिंग हो रही है या नहीं हो रही है कमेंट ज़रूर करिएगा। फिर मिलते हैं एक नए व्लॉग में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय।